Dear students, welcome to the class. हम लोग शॉर्ट स्टोरीज़ में द गोल्ड वॉच नाम की शॉर्ट स्टोरी हम लोग पढ़ रहे हैं और पिछले क्लासेस में हमने पढ़ा कि इस कहानी का जो मुख्य पात्र है, मेन कैरेक्टर है शंकु, उसके ऊपर काफ़ी जिम्मेदारियां थीं, काफ़ी उसके ऊपर उधार भी था लोगों का, घर पर भी पैसों की तंगी थी और इन सब समस्याओं से पार पाने के लिए उसने एक रास्ता सोचा कि उसके फैक्ट्री में जो इंजीनियर हैं उनके पास एक सोने की घड़ी है जिसको कि वो लंच के समय छोड़कर अपने टेबल पर चले जाते हैं। और शंकु ने यह निश्चय किया कि वो लंच के समय जब वहाँ कोई नहीं होता है तो वो उस घड़ी को उठा लेगा, जिससे कि उसकी काफ़ी समस्याएं सॉल्व हो जाएंगी। तो अपनी योजना के अनुसार एक दिन घड़ी तो उठा लिया शंकु ने, लेकिन उसके अंदर एक डर बना हुआ था क्योंकि वो कोई प्रोफेशनल चोर तो था नहीं। और तभी उसे लगा कि जैसे किसी के पीछे कदमों की आवाज़ उसको सुनाई दिया और उसके मन में अब एक शंका घर करके चली गई, घर गई कि वो ज़रूर किसी ने मुझको उसको देख लिया और वो जाकर ऑफिस में जाकर बता देगा। और वो काफ़ी अब डरा हुआ महसूस कर रहा था। वहाँ तक हम लोगों ने पढ़ लिया। अब उसके आगे आज के क्लास में हम देखते हैं कि आगे क्या हुआ जब उसको महसूस हुआ कि किसी ने उसको देख लिया है। पहले टेक्स्ट देखते हैं। Brother Shanku, why are you standing here like a pillar? Shanku turned with a start and saw Madhavan standing close by. Shanku stammered out, no reason for nothing. तो शंकु जब खड़ा था, घड़ी उसने उठाकर अपने पॉकेट में डाल लिया था और घड़ी उसके पॉकेट में थी, तभी पीछे से किसी ने कहा कि brother Shanku, why are you standing here like a pillar? किसी ने कहा अरे भाई शंकु, यहाँ क्यों खंभे की तरह चुपचाप खड़े हो? Shanku turned with a start and saw Madhavan standing close by. Shanku ने घूम कर देखा तो पाया कि वहाँ तो माधवन खड़ा है बगल में ही उसके। शंकु स्टैमर्ड आउट। अब शंकु को लगा कि लग रहा है कि इसने जो है देख लिया है, हालांकि उसको उस समय देखने वाला कोई नहीं था जब उसने घड़ी उठाया, क्योंकि वो कई बार चौकन्ना था, इधर उधर देख देख कर वो आश्वस्त हो चुका था। लेकिन वही बात है कि गलत काम करने पर एक स्वाभाविक डर अंदर से होता है, इसीलिए शंकु स्टैमर्ड आउट। स्टैमर्ड माने हो गया हकलाते हुए उसने कहा शंकु ने, नो रीज़न फॉर नथिंग। उसने कहा अरे कुछ नहीं, बस बस कुछ नहीं, ऐसे ही बस खड़ा हूँ, बचने की कोशिश कर रहा था। कह रहा go on my liar, Madhavan said with a laugh and walked away to his work. Madhavan ने कहा अरे बस भी करो झूठे, और कहते हुए वो हंसते मुस्कुराते हुए वो चला गया। तो यानी वो एक नॉर्मल उसने कहा कि अरे बस बस करो, कोई मतलब नहीं है, तो यहाँ इस तरह खड़े क्यों हो एकदम चुपचाप। तो उसने कहा चलो झूठे, कहते हुए वो चला गया। उसका कोई खास इंटेंशन था नहीं।
He must have gone and reported the theft. लेकिन शंकु के मन में तो चोर है, इसलिए उसको लग रहा है कि ना जरूर वो गया होगा और जाकर इस चोरी की खबर कि मैंने घड़ी को चुराया है, पक्का इसने जाकर रिपोर्ट कर दिया होगा, बता दिया गया, बता दिया होगा। My God, everyone probably knew about it. सोच रहा है भगवान, अभी तक तो सबको मालूम भी हो गया होगा कि मैंने जो है इंजीनियर की घड़ी चुराई है। All the 800 odd workers at the factory would surrounded him noisily. और सोच रहा है कि कुछ ही देर में जो पूरे फैक्ट्री में काम करने वाले जो 800 मजदूर हैं, कुछ ही देर में वो आएँगे और वो सब के सब आकर उसको सराउंड कर लेंगे, उसको जो है अब तो घेर ही लेंगे। They would look at him with in scorn. और कह रहा है कि जब वो आ जाएँगे और चारों तरफ से उसको घेर लेंगे तो सब के सब मजदूर उसको जो है स्कॉर्न से देखेंगे, उसको घृणा से देखेंगे, तिरस्कार से देखेंगे कि ये देखो हमारे बीच में एक चोर भी है। अब तो शंकु का डर और भय बढ़ता जा रहा था कि लो अब तो मुझको लोग घृणा से देखेंगे। They would all remark with derision. और कह रहा है कि अब सबके सब उसके ऊपर रिमार्क करेंगे, टिप्पणियां करेंगे। विथ डेरिजन, उपहास के रूप में उसका उपहास बनाया जाएगा, उसका तिरस्कार किया जाएगा और सब कहेंगे थीफ थीफ, ये देखो चोर चोर चोर। Then he would be taken before the white boss and reprimanded. सब कुछ शंकु ही सोच रहा है कि आगे क्या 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 होने वाला है। करा उसके बाद तो then he would be taken before the white boss, कि उसके बाद तो उसको जो है वो अंग्रेज बॉस के पास ले जाएगा, जो अंग्रेज वहाँ का अधिकारी है, बॉस है, मालिक है, उसके पास ले जाया जाएगा। एंड रिप्रीमेंडेड, और वो जब उसके पास उसको ले जाएगा तो वो तो बड़ी फटकार लगाएगा, उसको बड़ी डांट लगाएगा, क्योंकि उसने इतना बड़ा गलत काम जो है किया हुआ है। How sternly he would look at him, यहाँ पर गलत हो गया है, हिम केवल है, हिम है। How sternly he would look at him, कह रहा है कि कितने जो है वो स्टर्नली यानी कठोरतापूर्वक, निर्दयतापूर्वक कितना वो देखेगा वो अंग्रेज बॉस उसकी ओर, कि ये उसके ऑफिस में इतना बड़ा चोर भी एक नौकरी कर रहा है। Sanku would surely be dismissed. अब तो शंकु को पूरा भरोसा हो गया था कि और उसको पूरा जो है डिसमिस कर दिया जाएगा, नौकरी से उसको अब निकाल दिया जाएगा, क्योंकि उसने इतना बड़ा गलत काम किया है, चोरी का काम किया है। और उसे तभी याद आया that fellow, उसने कहा अरे वो जो एक और साथी था उसका, यानी एक कर्मचारी था जो कंपनी का, Wacky, was dismissed just for taking an old umbrella.
वो बेचारा वैकी, उसने उसको तो केवल नौकरी से इसलिए निकाल दिया गया केवल कि उसने तो केवल एक ओल्ड अम्ब्रेला, एक पुराना छाता किसी का उठाया था, चुराया था, तो एक पुराना छाता उठाने के जुर्म में उसको नौकरी से निकाल दिया गया था। और शंकु सोच रहा यहाँ तो मैंने अंग्रेज इंजीनियर का पूरा गोल्ड वॉच, सोने की घड़ी उठा लिया है, अब तो उसका बचना मुश्किल है। एक तो नौकरी से भी जाएगा, दूसरी इज्जत से भी जाएगा, क्योंकि सब उसको चोर समझेंगे, चोर कहेंगे। अब उसके अंदर जो डर है, भय है, वो बढ़ता जा रहा है। A cold fear entered Shanku's heart which was choked with depressing thought. A cold fear, एक ठंडा ठंडा डर, यानी एक डर जो है उसके अंदर जो है, उसके दिल में एक डर समा गया, which was choked with depressing thoughts, और उसका अब निराश करने वाले, उदास करने वाले विचार, डिप्रेसिंग थाट यानी कि भयभीत करने वाले विचारों से जो है अब उसका दम घुटने लग रहा, दम घुट रहा था, चोक्ड हो गया था, दम घुट रहा था। यानी कि अब वो इतना ज़्यादा घबरा गया था, उतने निगेटिव विचार इतने ज़्यादा उसके अंदर अब आ रहे थे कि अब तो ऐसा लग रहा था कि कुछ सज़ा बाद में मिलेगी, उसके पहले ही उसका दम घुट जाएगा, उसकी जान चली जाएगी और वो बचेगा नहीं। The guard would be waiting at the entrance of the time keeper's office. सोच रहा है कि अगर वो जल्दी से यहाँ से निकलने की भी कोशिश अगर करेगा तो जो टाइम कीपर का ऑफिस है, एंट्रेंस है, जहाँ से सब लोगों का एंट्रेंस होता है, टाइम वाइम का हिसाब रखा जाता है, कह रहा वहाँ तो जो गार्ड है वो निश्चित रूप से उसका इंतज़ार कर रहा होगा कि जैसे ही शंकु पहुँचेगा वहाँ उसकी तलाशी लेगा, क्योंकि उसको तो मालूम है कि शंकु ने चोरी किया है, और तलाशी में वो घड़ी निकलेगी और फिर तो उसकी मुश्किलें बढ़ जाएंगी। He would catch him, कह रहा पक्का वो मुझको पकड़ लेगा। No that way lay danger, उसने कहा ना उधर तो जाना नहीं, उधर तो बहुत खतरा है, वो उधर नहीं जाएगा। तो करे क्या, उधर बाहर जा नहीं सकता है, खबर उसको लग रहा है कि सबको हो गया होगा, जल्दी वो पकड़ लिया जाएगा। तो अब वो उधेड़बुन में फंसा हुआ है, घबराहट अंदर से स्वाभाविक रूप से घबराया भी हुआ है, डरा हुआ है। कह रहा he would put back this back in its place, उसने कहा और कुछ नहीं, पुट this back, उसने कहा बस ये इस घड़ी को वापस जल्दी से अपने जगह पर रख देगा। और scorching cinder that was burning him, scorching मतलब झुलसा देने वाले जो एक जो कोयला था, जो गर्मी है जो कि उसको जला रही थी। जैसा कि पिछले क्लास में था कि जब उसने पॉकेट में रखा तो उसको ऐसा लगा कि जैसे उसने सोने की घड़ी की जगह कोई जलता हुआ कोयला अपने पॉकेट में रख लिया हो जो कि उसको जला रहा हो। तो कह रहा है कि वो इस कोयले को, यानी इस घड़ी को जो कि उसको जला रही है, उसको वो उसके अपने जगह पर वापस रख देगा, अब इसको अपने पास नहीं रखेगा।
But then oh no he said to himself on second thought लेकिन तभी उसको विचार आया कि अगर वो उसको रख देगा तो फिर उसके ऊपर इतने ज़्यादा जो लोगों के कर्ज हैं उसको कैसे चुकाएगा। तो एक दूसरा विचार ये भी आ गया कि नहीं भाई, इसको <clears throat> चुराना भी बड़ा ज़रूरी है। इसलिए उसने कहा नहीं, वो उसको रख तो नहीं सकता। But finally he made up his mind लेकिन फाइनली अंत में उसने अपना जो है दिमाग बना लिया, यानी उसने निश्चय कर लिया कि नहीं, अब वो इसको रखेगा ही रखेगा, क्योंकि इसके सिवा उसके सामने कोई और ऑप्शन है नहीं। He was at the office room फिर से एक बार वो ऑफिस के रूम में, वहीं पर जहाँ अंग्रेज इंजीनियर का जो ऑफिस था वहाँ पर पहुँच गया। The window still remained half open अभी भी जो विंडो है वो हाफ ओपन है, आधा खुला हुआ था। शंकु लुक्ड अराउंड और फिर से जैसा चोरी कर करने के पहले शंकु चारों तरफ से देखकर निश्चिंत होना चाहता था कि उसे कोई देख तो नहीं रहा, तो फिर उसने चारों तरफ देखा। No one was there, no one at all. उसने देखा कि नहीं, अगल बगल तो कोई है ही नहीं, कोई नहीं है, क्योंकि लंच का समय था और लंच के समय किसी दिन भी कोई भी ऑफिस में नहीं होता था, सब लोग बाहर चले जाते थे। उसी तरह आज के भी दिन कोई नहीं था। He took the gold watch quickly out of his pocket. तुरंत क्विकली जल्दी से उसने अपने पॉकेट से वो सोने की घड़ी निकाला। His hand trembled like an aspen leaf, और उसका हाथ एकदम एस्पन लीफ की तरह, एस्पन एक पेड़ होता है जिसकी पत्तियां हवा में काफ़ी जो है कांपती रहती हैं, जिसको एस्पन, जिसको शायद पॉपुलर भी कहते हैं। तो कह रहा है उसका हाथ एकदम कांप रहा था और कांपते हुए हाथों से जल्दी से उसने जो है उस घड़ी को रख देने रख रखा। He presently remembered his home and his unpaid debts. उस घड़ी को रखते रखते भी जो है उसे याद आ रहा था his home, अपने घर की याद आ रही थी कि घर की जो समस्याएं हैं वो कैसे सॉल्व होंगी। His unpaid debts, उसके अपने उन कर्जों की भी याद आ रही थी जिनको वो चुकाया नहीं था, उसके बारे में भी सोच रहा था कि रख तो रहा हूँ घड़ी को, लेकिन फिर वो सब कर्जे कैसे वापस होंगे, क्या करूँगा मैं। लेकिन जो कर्ज थे, जो घर की समस्याएं थी, उससे भी बड़ी समस्या ये थी कि हाँ उसको अगर पकड़ लिया गया तो उसकी इज्जत भी खराब होगी, लोग उसको चोर समझेंगे, नौकरी से भी निकाल दिया जाएगा। इसलिए इन दोनों कसमकस के बीच में अंत में उसे रास्ता वही समझ में आया कि इस घड़ी को रख देना ही ज़्यादा उचित है उसके लिए, क्योंकि बाकी जीवन की समस्याओं का वो सामना किसी न किसी प्रकार से तो कर लेगा, लेकिन इसके ऊपर जो चोर का एक जो धब्बा लग जाएगा उसको वो कैसे दूर करेगा। What was to be done. अब वो सोच रहा है कि आखिर वो करे तो क्या करे, क्योंकि उसको वही है, घर की समस्याएं भी याद आ रही हैं, उसको अपने कर्ज भी याद आ रहे हैं।
Sanku felt suffocated. शंकु को ऐसा लग रहा था जैसे उसका दम घुट रहा हो, वो सांस भी न ले पा रहा हो, ऐसी बेचैनी उसके अंदर थी। The sound of a footstep behind him, तभी फिर जैसे कि पहली बार उसको लगा था कि पीछे किसी के कदमों की आवाज़ है, फिर उसको लगा कि क्या फिर किसी के कदमों की आवाज़ पीछे सुनाई दे रही है, क्या फिर कोई आ रहा है। समवन वाज रिटर्निंग, उसको लगा हो ना हो लग रहा है कोई वापस आ रहा है अब, यानी लंच से लोग वापस आ रहे हैं। He put the watch on the table and breathlessly walked away. उसने तुरंत जो है उस घड़ी को वापस उसी टेबल पर वहीं पर रख दिया। एंड ब्रीथलेसली वॉक्ड अवे, और बिना सांस लिए हुए यानी तुरंत वहाँ से जो है वो वहाँ से वापस वो हो लिया। तो इस तरह आज हम लोग शंकु की कहानी में, द गोल्ड वॉच में शंकु की जो कहानी देखते हैं, उसके मनोदशा को देखते हैं कि किस प्रकार से जो शंकु था वो अपनी मजबूरी के कारण घड़ी चुराना चाहता था, लेकिन वो एक नेचर से यानी कि स्वभाव से वो कोई चोर नहीं था, गलत आदमी नहीं था, इसलिए वो अपने मजबूरी के कारण भी जो गलत काम करना चाहता था वो नहीं कर पाया, क्योंकि कहीं न कहीं उसके अंदर का डर जो है, उसके अंदर का जो भय है, उसने उसको रोक दिया वो गलत काम करने से। और इस प्रकार अंत में लाख मजबूर होते हुए भी वो उसने गलत काम नहीं किया और वापस उस घड़ी को रख दिया। तो ये थी पूरी द गोल्ड वॉच की कहानी, और मुझे उम्मीद है कि अच्छे से समझ में आ गई होगी। जिन लोगों ने वीडियो को अच्छे से देखा होगा, समझा होगा, समझ में आ गई होगी। तो ये आज की कहानी यहीं तक। Okay, good bye.